जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको जो बताऊंगा वह है gunankhand निकालना। जी हाँ साथी, आप सही सुने कि आज के इस video में हम आपको बताएंगे gunankhand निकालना, और वो भी कुछ ही सेकंडों में, समझें। तो साथी यहाँ पर मैं आपको सिखा के आ रहा हूँ gunankhand निकालना, और वो भी कुछ ही सेकंडों में। तो यहाँ पर आप सवाल को देखेंगे तो आसानी से आपको मिल जाएगा। लिखा क्या हुआ है टू एक्स स्क्वायर, और इसके बाद लिखा हुआ है सेवन एक्स या कह सकते हैं सात एक्स, और प्लस यहाँ पर लिखा हुआ है फाइव। तो ये काफ़ी बात है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो मैं सबसे पहले इस video में आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि साथी ये आपको आता है। जी हाँ, ये आपको आता है, लेकिन आप डरते हैं। जी हाँ साथी, आपको ये आता है, बिल्कुल आता है, लेकिन आप डरते हैं। ये कुछ नहीं है भाई, ये बहुत ही आसान है, आप केवल डरते हैं। तो आज हम इसी डर को ख़त्म करते हैं और बहुत ही बारीकी से बताऊंगा। अगर आपको ना समझ आई ना तो video के नीचे कुछ भी लिख देना यार। और हाँ भाई, समझना और ना समझना ना तो सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी बात है जिसको आपको यहाँ पर याद करना पड़ेगा। तो साथ ही अगर मैं कहूँ आपसे कि gunankhand का सबसे पहला अंक इन तीनों में से कौन सा है, तो क्या आप बता पाएंगे? अगर मैं कहूँ कि gunankhand का इन सब में से सबसे पहला अंक कौन सा है, तो क्या आप बता पाएंगे? जी हाँ, मैं आप ही से कह रहा हूं कि यार gunankhand का इसमें से पहला अंक कौन सा है, दूसरा कौन सा है, और तीसरा कौन सा है, चौथा कौन सा है, तो क्या आप बता पाएंगे? जी हाँ, तो आप नीचे जरूर लिखिए। अब आपको यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि हमारा जो gunankhand का जो पहला अंक वो क्या है, टू एक्स स्क्वायर है, और इसके साथ दूसरा अंक हमारा क्या है, सेवन एक्स, यानी कह सकते हैं सात एक्स यहाँ पर है, और तीसरा अंक हमारा जो आ जाता है वो है फाइव। क्या मेरी आवाज़ आपको सुनाई पड़ी? ये क्या है, पहला अंक है gunankhand का, और ये आपको क्या है, दूसरा है, और ये आपको क्या है, तीसरा है। तो ये बात आपको ख्याल रखनी पड़ेगी, ओके। तो साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हमारा gunankhand निकालने का एक छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट है जो कि आप सबको पता है। जी हाँ, यहाँ पर आपको करना क्या है, ये क्या है, टू है, ठीक है। ओहो क्या हुआ। तो साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है, टू एक्स स्क्वायर। तो इसको अभी आप क्लियर यहाँ से कर दीजिए। मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिया। और आप यहाँ पर देखेंगे तो gunankhand निकालने का एक सिंपल सा मेथड होता है जो कि क्या है, तो आपको ये क्या है, प्रथम अंक, और ये क्या है, तृतीय अंक है, यानी ये क्या है, तीसरा अंक है। तो ये अभी मैं आपको gunankhand में जो प्रथम अंक और द्वितीय अंक और तृतीय अंक पहचानने का भी आगे ट्रिक बताऊंगा। तो आप यहाँ पर पहले बनाने का यहाँ पर समझिए कि कैसे बनाते हैं।
तो साथ ही इस तरह के आपको सवाल मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है टू, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है फाइव। तो हमारा गुणनखंड निकालने में सबसे पहले यही होता है कि हमारा जो प्रथम अंक होता है, प्रथम अंक और अंतिम अंक में गुना हो जाता है। यानी प्रथम अंक क्या है, दो है, और यहाँ पर अंतिम अंक क्या है, पाँच है। तो इन दोनों में क्या होगा, गुना होगा। जगह इन दोनों में गुना होगा। तो जैसे ही इनको और इनको हम जैसे ही गुना करते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा, इनको और इनको गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ पर कितना, तो आप इजीली समझेंगे तो यहाँ पर हमारा दो और है और इसके बाद है पाँच है। तो जैसे ही दो और पाँच को यहाँ पर गुना करते हैं तो हमारा कितना आ जाता है, दस यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आपको बात समझ आई, जब हम इसको और इसको गुना किए तो हमारा कितना आ गया, दस यहाँ पर हाजिर हो गया। अब यहाँ पर मुद्दा वाली बात तो ये है कि अब आप समझिए कि दस हमारा जो प्राप्त हुआ ना, आप यहाँ पर समझिए, आप यहाँ पर समझिएगा, बहुत ही काफ़ी बात है, बहुत ही अच्छा बात है, आप समझिए। तो यहाँ पर आपको अब कुछ करना नहीं है, बस यहाँ पर लिखा क्या हुआ टू एक्स स्क्वायर, तो जस के तस यानी जैसा है वैसा आप यहाँ पर लिख दीजिए। तो जैसा है वैसा मैंने यहाँ पर बहुत ही आसानी से यहाँ पर मैंने लिख दिया। अब आपको यहाँ पर कर देनी है प्लस की चिन्ह। अब आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात तो ये है कि यहाँ पर कितना है, दस है, और यहाँ पर कितना है, सात एक्स है। तो अब आप दस को ऐसे तोड़िए जिससे जोड़ने पर क्या आ जाए, जोड़ने और घटाने पर आपको यहाँ पर सात एक्स यहाँ पर प्राप्त हो। दस को ऐसे भाग में तोड़िए जिसको जोड़ने और घटाने पर यहाँ पर कितना आ जाए, तो यहाँ पर सात आ जाए और भाई गुना करने पर हमारा दस आ जाए। ओके, तो दस को आप ऐसे तोड़िए कि जोड़ने और घटाने पर आपको सात आ जाए और गुना करने पर आपको दस आ जाए। तो चलिए अब हम इसको दस को तोड़ते हैं दो भागों में, ठीक है। तो दस को हम जैसे ही तोड़ेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे मैंने यहाँ पर लिख क्या रखा है, दस। अब दस को तोड़ते हैं एलसीएम के थ्रू यानी लसा के थ्रू। तो दो को हम जैसे ही तोड़ेंगे दस को, तो आप यहाँ पर सबसे पहले दो से भाग लगाइए। तो दो से लगाएंगे तो यहाँ पर आपको पाँच यहाँ पर लग जाएगी। तो अब आप इजीली देखेंगे तो हमारा जो ये जो दस है वो आसानी से टूट चुका है, क्योंकि दो और पाँच जोड़ेंगे तो हमारा सात यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो और इन दोनों को गुना करेंगे तो हमारा दस यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना क्या है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो अब आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टू लिख लेनी है और यहाँ पर ये क्या है, एक्स है, तो यहाँ पर आपको एक्स लिख लेनी है। और इसके बाद आपको क्या कर देनी है, यहाँ पर क्या है, फाइव है, यानी यहाँ पर पाँच है तो पाँच एक्स यहाँ पर कर देनी है। ओके, और प्लस में आपको क्या कर देना है कि लास्ट में कितना है, तो आप अगर आप आसानी से देखेंगे तो लास्ट में हमारा पाँच है, तो लास्ट में हमारा पाँच है तो लास्ट में हम यहाँ पर पाँच को यहाँ पर लिख देंगे।
तो आप इजीली समझिएगा तो बहुत ही आसान है, आपको आता है लेकिन आप डरते हैं। क्या आपको ये बात नहीं आता है? जी हाँ, आपको आता है भाई, आप डरते केवल हो। तो अब आपको यहाँ तो स्टेप सिंपल थी, अब आपको आगे करना क्या है आप इजीली यहाँ पर समझिए। तो यहाँ करने के बाद आपको यहाँ पर जोड़ा लगता है, तो अब आप दो दो का जोड़ा लगाइए। तो दो दो का जोड़ा लगाइएगा तो एक इसको और इसको हम जोड़ा लगाते हैं। तो हम सबसे पहले इन दोनों को यहाँ पर एक जोड़ा लगाते हैं, तो इनको जोड़ा लगा लिए और इसके बाद हम इनको जोड़ा यहाँ पर लगा लिए, ठीक है। तो दोनों को अलग-अलग मैंने जोड़ा लगा दिया है। अब आपको करना क्या है, तो इन दोनों में आपको कॉमन क्या नज़र आ रहा है, तो आप इन दोनों में आपको सामान्य मतलब मिल, मेल मिलाप आपको क्या लग रहा है, तो इन दोनों में आपको जो कॉमन चीज़ है वो क्या है, दो है। तो यानी टू है, तो दो को यहाँ पर क्या कर लेंगे, अलग कर लेंगे और यहाँ पर यानी दो एक्स यहाँ पर करेंगे। ओके, ओहो, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या कर लेंगे हम, दो एक्स यहाँ पर कर लेंगे, यानी टू एक्स यहाँ पर अलग कर लेंगे। और यहाँ पर आपको कर देनी है अलग कोष्टक, और इसके बाद आपको क्या कर देनी है, बचा यहाँ पर क्या, वन एक्स बचा। तो वन एक्स को हम यहाँ पर केवल लिख देंगे एक्स, और इसके बाद हमारा कुछ भी नहीं है यहाँ पर। तो अब आपको क्या कर देनी है, अपना मन से यहाँ पर एक बैठा देनी है, यानी यहाँ पर जीरो नहीं बैठाना है। और बीच में हमारा क्या है, प्लस है, है ना। तो बीच में हमारे यहाँ क्या है, तो यहाँ पर प्लस है। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है यार, प्लस को यहाँ पर आसानी से लिख दीजिए। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो इन दोनों में क्या कॉमन नज़र आ रहा है, इन दोनों में आपको क्या कॉमन नज़र आ रहा है, तो आप देखेंगे तो इन दोनों में कॉमन क्या है, फाइव फाइव है। तो यहाँ पर आपको फाइव को अलग कर लेना है और इसके बाद आपको एक कोष्टक बनानी है और उसमें क्या करना है, यहाँ पर बच क्या गया, एक्स बच गया। तो अब आपको यहाँ पर एक्स लिख करके और यहाँ पर प्लस दे देनी है और इसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर आपको एक यहाँ पर लिख देनी है। क्या आपको ये बात यहाँ तक की समझ आई? जी हाँ, आपको समझ आई कि नहीं आई? जी हाँ, आपको आता है पर आप यहाँ पर डरते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर तोड़ रखा है। अब आपको करना क्या है, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो जैसा कि आप सबको यहाँ पर पता ही है, अगर आप यहाँ पर, यहाँ कितना है टू एक्स है, जरा सा हम पेन की कॉलर यहाँ पर चेंज करते हैं तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने आसानी से तोड़ रखा है। और इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर टू एक्स है, यानी जो जो आपको यहाँ पर अगल बगल दिख रहे हैं, कोष्टक के बाहर जो दिख रहे हैं उनको एक साथ हम लिखेंगे। तो आपको ये अलग दिख रहा है बेचारा और एक ये दिख रहा है, तो इन दोनों को हम क्या कर लेंगे, एक अलग ब्रैकेट में यहाँ पर कर लेंगे। तो अब आप यहाँ पर देखें, देखेंगे तो यहाँ पर टू एक्स है, है ना, ओहो यहाँ पर क्या है टू एक्स है, और इसके बाद यहाँ पर क्या है तो फाइव है। तो इसको और इसको, इन दोनों को क्या कर लेंगे, एक अलग ब्रैकेट में हम कर लेंगे, यानी हम कुछ इस प्रकार से कर लेंगे, इस प्रकार से हम कर लेंगे। और इसके बाद आपको करना क्या है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्स प्लस वन भी है और यहाँ पर एक्स प्लस वन है, तो इसको कॉमन निकाल करके और हम लिख देंगे एक्स प्लस यहाँ पर क्या लिख देंगे, एक्स प्लस यहाँ पर वन। अब आपको gunankhand यहाँ पर बन गया। तो gunankhand इस तरह से बनाए जाते हैं जो कि बहुत ही आसान है। जी हाँ, बहुत ही आसान है, आप डरते हैं, gunankhand आपका बन गया। ओके, तो अब आपको चेक करना है कि ये सही है या गलत है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपको gunankhand गलत होगा तो यहाँ पर ये सेम और ये सेम आपको नहीं आएगी। ओके, अब हम आपको बताते हैं कि gunankhand का, gunankhand का यहाँ पर और इसको साइज बड़ा करते हैं। अब हम आपको ये, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं ना तो आप आसानी से यहाँ पर लिख लीजिए और ज़रा से इसको साइज हम छोटा करते हैं तो यहाँ पर इसको लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, ठीक है। क्या आप यहाँ पर लिख लिए? अगर आप इसको लिख लिए हैं तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि gunankhand का अंक कैसे पहचाने कि कौन सा पहला है और कौन सा दूसरा है। तो यहाँ पर आप देखिए, तो यहाँ पर हमारा जो सवाल था कुछ इस प्रकार की था, इस प्रकार के सवाल था। तो इस सवाल में आपको क्या-क्या नज़र आ रहे हैं चीज़ें, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा तो आपको क्या दिख रहे हैं, x square, two x square दिख रहे हैं और इसके बाद सात एक्स और इसके बाद आपको दिख रहे हैं पाँच दिख रहे हैं। तो gunankhand में जो अंक पहचानने का यही ट्रिक होता है कि अगर आपको एक्स स्क्वायर है तो समझिए कि वह क्या है, पहला अंक है। ओके, और इसके बाद केवल और केवल एक्स है तो आप समझिए कि वो क्या है, दूसरा अंक है gunankhand का। अगर आपको कुछ इस प्रकार की संख्या जैसे सात आठ नौ दस पाँच भी यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इस तरह के अगर आपको संख्या देखने को मिलता है तो ये हमारा क्या होता है, तो gunankhand का यह तीसरा अंक होता है। ओके, तो इस तरह से आप पहचान सकते हैं। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा बहुत कुछ सीखते हैं ना तो यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और सब्सक्राइब कैसे करना है, वीडियो के नीचे एक लाल कलर, लाल कलर का लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर आपको क्लिक कर देना है और घंटी जो आएगी ना उस पर भी आपको ऑल पर वहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो क्या मेरी बात समझ आई? और मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हैं तो यार नीचे ज़रूर लिखिएगा। मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। और हाँ गाइस, कोई दिक्कत हो ना तो नीचे ज़रूर लिखना यार, ठीक है। तो मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.